मैं आज बड़ी मुश्किल से नदी पार करके तुमसे मिलने आई हूँ, कहीं मेरी माँ मुझे देख ना ले। अरे तुम चोरी छुपे क्यों आई हो? क्योंकि मेरी माँ को किसी ने बता दिया है कि तुम शराबी हो, तुम जुआ खेलते हो और नशा भी करते हो। अरे तुम्हारी माँ से ये सब किसने कहा होगा? मुझे नहीं पता किसने ये सब कहा, और उसने ये भी कहा कि तुम एक किराए के घर पर रहते हो। इस पूरे जंगल में मेरा एक ही दुश्मन है, वो है वो बबलू कबूतर। उसने ही कहा होगा तुम्हारी माँ से ज़रूर, वरना मेरे खिलाफ कोई कुछ बोल सकता है इस जंगल में। हाँ मुझे पता है कालू जी, आप कितने अच्छे हो। ये सब ऐसे ही आपको बदनाम करते रहते हैं। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि सब आपके बारे में क्या सोचते हैं और क्या बोलते हैं। मैं तो आपसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं आपसे ही शादी करूँगी। तुम सही कह रही हो, ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते, तभी मेरे बारे में झूठी झूठी अफवाह फैलाते हैं। हाँ मुझे पता है आप बहुत अच्छे हैं।
उनकी ये सारी बातें बबलू कबूतर दूर से सुन रहा होता है।
अरे ये कौवी फिर आ गई इस काले कौवे से मिलने। मैंने इसकी माँ को समझाया था कि ये काला कौवा बिल्कुल अच्छा नहीं है। लगता है मुझे दोबारा वहाँ जाकर इसकी माँ को समझाना पड़ेगा।
ये सोचकर बबलू कबूतर काली कौवी के घर जाता है।
माता जी, आपको पता है आपकी बेटी दोबारा से उस काले कौवे से मिलने गई है। अच्छा, आने दो आज उसे, फिर मैं उससे बात करती हूँ।
काली कौवी अपने घर आती है।
बेटी, सच सच बता, तू कहाँ से आ रही है? माँ, मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगी, मैं काले कौवे से मिलने गई थी। पर बेटा, मैंने तुझे मना किया था कि वह अच्छा नहीं है, तू उससे मत मिलना, वो तेरी ज़िंदगी ख़राब कर देगा। नहीं माँ, वो बहुत अच्छे हैं और मैं उनसे शादी करना चाहती हूँ। बेटा, पर वो नशा करता है, उसका अपना घर भी नहीं है, तू वहाँ पर जाकर कहाँ रहेगी? वो तुझे क्या खिलाएगा? माँ, मुझे कुछ नहीं पता, मैं उनके साथ कैसे भी रह लूँगी, वो जहाँ रखेंगे मैं वहाँ रह लूँगी। ठीक है बेटा, तुझे अपने जीवन का फैसला करने का पूरा अधिकार है। तू उस काले कौवे को बुला, हम तेरी शादी उससे करा देंगे।
अगले दिन काला कौवा काली कौवी के घर आता है और उनकी माँ उन दोनों की शादी करा देती है।
माँ, तुमने मेरी शादी काले कौवे से करा दी, उसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। काले कौवे, मैंने अपनी बेटी को बड़े ही लाड प्यार से पाला है, तू इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखना। माँ जी, आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, मैं काली कौवे का बहुत अच्छे से ध्यान रखूँगा, जैसे फूलों का रखते हैं। कभी भी इसको कोई भी परेशानी नहीं होने दूंगा।
ये कहकर काला कौवा काली कौवी को अपने घर ले आता है। अगले दिन।
ये क्या है? ये तो सूखे अनाज है। भला कोई अपनी पत्नी को शादी के अगले दिन ही सूखे अनाज खिलाता है? वो तो उसके लिए रसीले फल लेके आता है। अरे तो मैंने कौन से रसीले फल खा लिए? तो जो घर में है वही खाएंगे ना, और मैं नहीं जा रहा हूँ रसीले फल लेने तुम्हारे लिए, जो भी है उसे चुपचाप खा लो।
ये सुनकर काली कौवी खामोश हो जाती है और वह वे दाने खाने लगती है। उसके दिन ऐसे ही बीतते रहते हैं। एक दिन वह काले कौवे से कहती है,
अजी वो जो है ना बबलू कबूतर, कुछ दिन पहले मैं उससे मिली थी। मैंने तुमसे मना किया था तुम किसी से मत मिलना, फिर भी तुम उस बबलू कबूतर से मिली थी। उसने ही मुझे बताया कि आप बहुत नशा करने लगे हैं और आपके ऊपर बहुत कर्ज भी हो गया है नशे का। हाँ, तुझे उसने तो सब कुछ बता ही दिया होगा ना, क्योंकि तू उससे मिलने गई थी।
ये कहकर काला कौवा काली कौवी के एक जोर से पंख मारता है।
<laughs> अगर आगे से तू किसी से मुझसे बिना पूछे मिली तो मैं तुझे छोड़ दूंगा और यहाँ से चला जाऊंगा। <laughs> आप ऐसा मत कहिए, मैं किसी से नहीं मिलूंगी, आप मुझे छोड़कर मत जाना, मैं आपके बिना नहीं रह सकती। <laughs> चल ठीक है, एक काम कर, अपनी माँ के पास जा और उनसे मेरे लिए थोड़े पैसे लेकर के आ। पैसे? पर मेरी माँ आपको पैसे कहाँ से देगी, मेरे पापा तो है ही नहीं। तो क्या हुआ, जब कोई भी माँ बाप अपनी बेटी की शादी करते हैं तो उसे दहेज देते हैं। तेरी माँ ने तुझे क्या दिया? कुछ नहीं, बस तेरा हाथ मेरे हाथ में दे दिया और बोल दिया मैंने इसे बड़े नाज लाड प्यार से पाला है। अगर लाड प्यार से पाला है तो कुछ देना भी तो चाहिए ना। अब दहेज तो उन्होंने दिया नहीं, तो जा कुछ तो पैसे लेकर आ उनसे। पर मेरी माँ पैसे कहाँ से लाएगी, उनके पास कोई पैसे नहीं है।
अगर तू पैसे नहीं लेकर आई तो मैं तुझे घर से निकाल दूंगा।
ये कहकर काला कौवा वहाँ से चला जाता है। फिर अगले दिन काली कौवी अपनी माँ के पास जाती है।
अरे बेटा, तेरा मुंह क्यों सूज रहा है? कुछ नहीं माँ, वो मच्छर ने काट लिया था इसलिए मेरा मुंह सूज रहा है। माँ, वो इनको पैसों की ज़रूरत है क्योंकि ये एक नया काम शुरू कर रहे हैं। हाँ, मुझे बहुत अच्छे से पता है कि वो कौन सा काम शुरू कर रहा है और मुझे ये भी पता है ये तेरे चेहरे पे जो सूजन है ये किसी मच्छर ने नहीं काटा है, बल्कि उस काले कौवे ने ही तुझे मारा है। पर तू अपने पति के प्यार में इतनी अंधी है कि तुझे सही चीज़ें दिखाई नहीं देती। नहीं माँ, मैं अपने घर में बहुत खुश हूँ। ये मेरा बहुत ध्यान रखते हैं और मुझसे बहुत प्यार करते हैं। ये थोड़े पैसे ले जा। धन्यवाद माँ, हम कुछ टाइम बाद आपके पैसे लौटा देंगे।
ये कहकर काली कौवी पैसे लाकर काले कौवे को दे देती है। अरे वाह, ये किया ना तूने अच्छी पत्नी वाला काम। जा तू घर में जा, मैं आता हूँ अभी कुछ देर बाद। ये कहकर काला कौवा वहाँ से चला जाता है। काली कौवी उसका इंतज़ार करती रहती है, परंतु काला कौवा नहीं आता। ऐसे ही रात बीत जाती है और काली कौवी भूखी ही सो जाती है। अगले दिन भी काला कौवा नहीं आता। फिर रात के समय काला कौवा वापस आता है। अरे आपने ये क्या हाल बना रखा है? क्या हाल बना रखा है? हाँ? बस थोड़ा सा नशा ही तो किया है मैंने। <laughs> इसका मतलब सब लोग सही कहते थे, आप नशा करते हैं, आप बहुत बुरे हैं। हाँ, तूने सही सुना, मैं नशा करता हूँ, मैं शराब पीता हूँ, मैं जुआ भी खेलता हूँ, मैं सब कुछ करता हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ। तूने की ना मुझसे शादी, तू ही तो पड़ी थी मेरे पीछे, तो अब मुझसे क्यों कह रही है? <laughs> मुझसे गलती हो गई जो मैंने तुमसे शादी की। <laughs> इसके बाद काला कौवा एक डंडा उठाता है और काली कौवी को बहुत मारता है। काली कौवी के पंखों से खून बहने लगता है। वह उड़कर अपनी माँ के घर जाती है। <laughs> क्या हुआ मेरी बच्ची, तू क्यों इतना रो रही है और तेरे ये खून कैसा निकल रहा है? <laughs> माँ मुझे माफ़ कर दीजिए, आप सबने मुझे समझाया था कि उस काले कौवे से मैं शादी ना करूं, पर मैंने अपनी ज़िद से अपनी ज़िंदगी ख़राब कर ली। <laughs> ये कहकर वह अपनी माँ के गले लगकर रोने लगती है। जो गलती काली कौवी ने की वो आप लोग ना करें। अपनी शादी का फैसला अपने माँ बाप के साथ ही लें और उनकी खुशी से लें।
सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका था। काले कौवे को बहुत भूख लगी थी। वह कहता है, इतनी सर्दी हो रही है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई अंडा तो मुझे मिल ही जाए ताकि मैं सर्दी में थोड़ी सी भूख मिटा सकूं। मुझे बहुत तेज़ भूख लग रही है। वहीं उड़ते उड़ते उसे एक घोंसले में एक अंडा नज़र आता है। काला कौवा अंडे को देखता है और कहता है, अरे वाह, मुझे मिल गया अंडा, अब मैं अंडा खाऊंगा। हा हा हा, मेरा अंडा। ये कहकर वह अंडे के पास जाता है। इस अंडे को तो मैं कच्चा नहीं खाऊंगा, इसे तो मैं उबाल कर खाऊंगा। मैंने देखा है गांव में लोग अंडे को उबाल कर खाते हैं, मज़े मज़े से, ऐसे नहीं खाते, उस पे मसाला लगा कर खाते हैं। मैं भी अंडे को अपने घर ले जाता हूँ और वहीं पर अंडे को उबाल कर खाऊंगा। वह अंडे को लेकर अपने घर आ जाता है। वह अंडे को उबालता है और फिर अंडे को अपने आगे रखकर कहता है, अब मैं इन उबले हुए अंडे को खाऊंगा। कच्चा अंडा खाने में वो मज़ा कहाँ जो अंडे को उबाल कर खाने में आता है। अब मैं इस पर थोड़ा सा नमक लगा के खाऊंगा। वह अंडे को बड़े चाव से खाता है। वाह, मज़ा आ गया, पेट भर गया मेरा, अब मैं थोड़ा आराम कर लेता हूँ। वहीं पर जब टोनी चिड़िया अपने घोंसले में पहुँचती है तो वह देखती है कि उसके घोंसले में अंडे नहीं हैं। कहाँ गए, कहाँ गए मेरे अंडे? मैं यहीं तो छोड़कर गई थी, मेरे अंडे किसने खाए? मेरे अंडे कहाँ चले गए? तभी वहाँ पर टुनटुनी चिड़िया आती है। वह टोनी चिड़िया से कहती है, टोनी बहन, तुम्हारे अंडे वो जालिम काला कौवा ले गया है। मैंने उसे यहाँ से जाते हुए देखा था। वह हमेशा ही सबके घोंसलों से अंडे ले जाता है और अंडों को खा लेता है। मैं उस काले कौवे को नहीं छोड़ूंगी, उसने मेरे अंडे खाए, मैं उसे सबक सिखा के रहूंगी। <laughs> टोनी चिड़िया और टुनटुनी चिड़िया काले कौवे के घर जाती हैं। वहाँ काला कौवा आराम कर रहा होता है और वहीं पास में अंडे के छिलके पड़े होते हैं। इन छिलकों को देखकर टोनी ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है।
मेरे अंडे, इस जालिम ने मेरे अंडे खा लिए। काले कौवे, तूने मेरे अंडे खा लिए, तूने अच्छा नहीं किया, तूने मेरे अंडे फोड़कर अच्छा नहीं किया। हा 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 हाँ मैंने खाए हैं तेरे अंडे, उबाल कर खाए हैं, मुझे भूख लग रही थी। हा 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 हा। काले कौवे, तू क्यों सबके अंडे खाता है? भगवान तुझे माफ़ नहीं करेगा। हा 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 हा। तुम दोनों जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम दोनों को भी भून कर खा जाऊंगा। हा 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 हा। काले कौवे, तूने मेरे अंडे खाए, भगवान तुझे इसकी सज़ा ज़रूर देगा, तू देखना। हा हा हा, तुम जाती हो या तुम दोनों को भी मैं भून कर खाऊं, जाओ यहाँ से। टोनी और टुनटुनी वहाँ से वापस आ जाती हैं। टोनी जंगल के सभी पक्षियों को इकट्ठा करती है और सभी से कहती है कि वह काले कौवे को सजा दें, क्योंकि वह सभी के घोंसलों में जाकर उनके अंडे खा जाता है। उसकी बात सभी पक्षियों को सही लगती है। तभी टुनटुनी कहती है, मेरे पास एक उपाय है जिससे हम काले कौवे को सजा दे सकते हैं। टुनटुनी सभी पक्षियों को बताती है कि उन्हें क्या करना है। फिर अगले दिन कौवा फिर से अंडों की तलाश में निकलता है और उसे एक घोंसले में अंडे दिखते हैं। वह अंडों को लेकर के घर आ जाता है। सारे पक्षी कौवे के घर के बाहर बैठे होते हैं। अरे वाह, मुझे अंडे मिल गए। आज भी मैं अंडों को उबालता हूँ और नमक मिर्च लगा के इन्हें खाता हूँ। कौवा अंडों को उबालने के लिए रख देता है और वहीं खड़ा हो जाता है। तभी टोनी और टुनटुनी आकर काले कौवे को पीछे से धक्का दे देती हैं। कौवा आग में गिर जाता है। अरे मैया, मर गया मैं, जला दिया मुझे, ओ बचाओ मुझे, बचाओ, अरे मैं जल गया। इसी तरह कौवा मर जाता है। अब जंगल के सभी पक्षी खुशी-खुशी रहने लगते हैं।